Alright, welcome back to the channel. My name is Shubham Jagdish. इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि इंटरेस्ट ऑन Quarterly Drawings कैसे निकालना होगा और यहां पर हम एवरेज टाइम पीरियड कैसे निकालेंगे। बस देखो, एक साल में चार क्वार्टर्स होते हैं और एक क्वार्टर तीन महीनों का होता है। तो हम पूरे साल का अगर कैलकुलेशन कर रहे होंगे तो हम कैसे निकालेंगे average time period beginning, end और मिडिल के केस में। मैंने यहां पर मंथ्स लिख लिए हैं बच्चा पार्टी। अप्रैल में जून हो गया हमारा पहला क्वार्टर, ऑलराइट। जुलाई अगस्त सितंबर हो गया हमारा दूसरा क्वार्टर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर हमारा तीसरा क्वार्टर और जनवरी फरवरी मार्च हमारा फोर्थ क्वार्टर। अगर मैं बोल रहा हूं बिगिनिंग ऑफ ईच क्वार्टर, तो पहले क्वार्टर की बिगिनिंग कब होती है? अप्रैल वन। सेकंड क्वार्टर की बिगिनिंग कब होती है? जुलाई वन। थर्ड क्वार्टर की बिगिनिंग कब होती है? अक्टूबर वन। और लास्ट क्वार्टर की बिगिनिंग कब होती है? जनवरी वन। तो एवरेज टाइम पीरियड निकालने का तुम्हें मेथड तो पता ही है, time left after first drawing plus time left after last drawing divided by two. तो चलो बिगिनिंग के केस में देखते हैं, पहली ड्राइंग कब होगी? अप्रैल वन में। इसके बाद कितने महीने बचे पूरे साल? ट्वेल्व मंथ्स, ठीक है ना। लास्ट ड्राइंग कब कर रहे होंगे? लास्ट क्वार्टर की बिगिनिंग में। तो लास्ट क्वार्टर की बिगिनिंग कब है? जनवरी वन। तो उसके बाद कितने महीने बचे? थ्री मंथ्स। तो एवरेज टाइम पीरियड कैसे निकालेंगे फॉर्मूले से? Twelve plus three upon two, तो आंसर आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव मंथ्स। मुझे पता है बच्चों को ये वाला फिगर याद है, लेकिन प्रॉब्लम ये आएगी पेपर में, ऐसा हो गया कि सात महीने, आठ महीने, नौ महीने, दस महीने का कैलकुलेशन करना होगा तो दिक्कत आ जाएगी, ठीक है ना। चलो आओ देखते हैं एंड ऑफ ईच क्वार्टर कैसे करेंगे। पहले क्वार्टर का एंड कब हो रहा है? जून थर्टीएथ। सेकंड क्वार्टर का एंड कब हो रहा है? सितंबर थर्टीएथ। और लास्ट क्वार्टर का एंड कब हो रहा है? मार्च थर्टी फर्स्ट। तो भाई पहली ड्राइंग कब होगी? जून थर्टीएथ को। कितने महीने बचे उसके बाद? नौ महीने। लास्ट ड्राइंग कब होगी? मार्च थर्टी फर्स्ट। कितने महीने बचेंगे? जीरो। तो nine plus zero upon two, four point five months. अब थर्ड केस पर आ रहे हैं, मिडिल ऑफ ईच क्वार्टर, हर क्वार्टर का मिडिल। तो पहले क्वार्टर का मिडिल क्या है? मई। और मई का मिडिल क्या हो गया? मई फिफ्टीन। सेकंड क्वार्टर का मिडिल कब हो गया? अगस्त फिफ्टीन। थर्ड क्वार्टर का मिडिल कब हो गया? नवंबर फिफ्टीन। और लास्ट क्वार्टर का मिडिल कब हो जाएगा? फेब फिफ्टीन। तो पहली ड्राइंग हम कब करेंगे? मई फिफ्टीन को। कितने महीने बचे? मई का आधा महीना, बाकी के दस महीने, साढ़े दस महीने। लास्ट ड्राइंग कब करने वाले हैं? फरवरी फिफ्टीन को। कितने महीने बचेंगे? वन पॉइंट फाइव। तो एवरेज टाइम पीरियड हम कैसे निकाल सकते हैं? Ten point five plus one point five divide by two, answer आ जाएगा सिक्स मंथ्स। ये मैंने कैलकुलेशन करके दिखाया है जब पूरे बारह महीने की कैलकुलेशन कर रहे हैं। तो चलो थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज करते हैं और एक, एक सिचुएशन को अज्यूम करते हैं। Now let's suppose a business started working from July one two thousand twenty two. Business ने काम ही जुलाई से शुरू किया है और हमें निकालना है Quarterly Drawings का टाइम पीरियड। तो जुलाई से शुरू किया तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मार्च। तो पहला क्वार्टर कब हो गया? जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, और लास्ट कब हो गया? जैन, फेब, मार्च। तो नौ महीने के अंदर अपने तीन क्वार्टर बन रहे। तो बिगिनिंग ऑफ ईच क्वार्टर क्या हो जाएगा? पहली ड्राइंग कब होगी? जुलाई वन को।
कितने महीने बचेंगे जुलाई वन के बाद? पूरे नौ महीने। लास्ट ड्राइंग कब होगी? लास्ट क्वार्टर के बिगिनिंग में। लास्ट क्वार्टर का बिगिनिंग कब है? जैन वन। तो कितने महीने बचे? थ्री। तो nine plus three upon two answer आ जाएगा सिक्स मंथ्स। इसीलिए बोलते हैं याद नहीं करना है, सिचुएशन के हिसाब से आपको कैलकुलेट करना आना चाहिए। एंड ऑफ ईच क्वार्टर क्या हो जाएगा? पहली ड्राइंग कब होगी? पहले क्वार्टर के एंड में, बोले तो सितंबर थर्टी। कितने महीने बचे इसके बाद? छह। लास्ट ड्राइंग कब हो जाएगी? लास्ट क्वार्टर के एंड में, मतलब मार्च थर्टी फर्स्ट। कितने महीने बचेंगे? जीरो। तो six plus zero point two answer क्या आ गया? थ्री मंथ्स। अब आते हैं मिडिल ऑफ ईच क्वार्टर। पहले क्वार्टर का मिडिल कब है? अगस्त फिफ्टीन। कितने महीने इसके बाद बचे? अगस्त का आधा महीना, one two three four five six seven, साढ़े सात महीने। लास्ट ड्राइंग कब हो रही है? लास्ट क्वार्टर के मिडिल में, बोले तो फरवरी फिफ्टीन। कितने महीने बचेंगे? One point five. Seven point five plus one point five by two answer आ जाएगा four point five months. I hope आपको Quarterly Drawings में टाइम पीरियड कैसे निकालते हैं ये भी समझ में आ गया होगा। अब अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हाफ ईयरली ड्राइंग्स का क्या केस होता है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।